हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, आप लोग सबसे पहले मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन ऑल पर क्लिक कर लीजिए। तो चलिए मैं आपके साथ khajoorkasharbat की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये रमज़ान स्पेशल है। तो फ्रेंड्स, आप पूरे दिन रोज़ा रख रखते हैं और भूखे रहते हैं तो इन फुल एनर्जी की ज़रूरत होती है। तो आप शाम की इफ्तारी पर आप ये khajoorkasharbat बनाकर पीजिए, आपको बहुत ज़्यादा एनर्जी मिलेगी। और ये khajoorkasharbat बहुत टेस्टी होता है। इस हमारे हुजूर भी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पिया करते थे ये खजूर, khajoorkasharbat। यह बहुत ही हाइजीनिक होता है फ्रेंड्स, या एनर्जी से भरपूर होता है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने एक पैकेट खजूर लिया है। ये देखिए, इस तरह का खजूर है। तो सारे खजूर का गुठली निकाल करके मैंने इस तरह से पानी में भिगो लिया है। और ये देखिए गुठली, गुठली को मैंने अलग कर दिया है और पानी में सारे खजूर भिगो लिए हैं। तो चलिए अब खजूर को एक मिक्सी के जार में डाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, खजूर को आप भिगो कर पीसिएगा तो ये जल्दी पिस जाएगा। तो देखिए मैंने पानी से खजूर को निकाल लिया और उस वही पानी थोड़ा सा डाल देंगे ताकि खजूर का पेस्ट अच्छी तरह से बन जाए। देखिए खजूर पिस गया है और इसका पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। तो एक बड़ा बाउल में निकाल लेते हैं और ये जो पानी बचा था खजूर का, उसी से मिक्सी का जार धोकर निकाल लेंगे। और ये देखिए मैंने एक थैली दूध लिया है। तो आप कच्चा दूध में भी बना सकते हैं या बॉयल्ड दूध में भी ये khajoorkasharbat बना सकते हैं। तो मैंने ये कच्चा दूध में बनाया है फ्रेंड्स। तो हाफ लीटर मैंने कच्चा दूध ऐड किया है। और ये देखिए, ये मैंने शुगर सिरप बना करके रखा था, वो ऐड कर देंगे। आप चाहें तो कच्ची चीनी खजूर के साथ पीस कर बना सकते हैं, लेकिन मैं शुगर सिरप बना कर रख लेती हूँ, उसी से मैं कोई भी ड्रिंक बनाती हूँ। इससे चीनी कच्चा नहीं रहता है। तो देखिए कितना अच्छा khajoorkasharbat बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए अब इसे मैं गिलास में निकाल लेती हूँ।
तो ये देखिए मैंने तीन गिलास में KhajoorkaSharbat निकाल लिया है। तो देखिए बर्तन कितने सारे निकल आए हैं KhajoorkaSharbat बनाने में। और ये जो बारीक सा बच गया है इसे भी वापस डाल देंगे शरबत के अंदर। मोटा मोटा सा जो नहीं पीस पाया खजूर, ये सब शरबत के अंदर डाल देंगे। तो देखिए हमारा KhajoorkaSharbat बनकर तैयार हो गया। ये एनर्जी से भरपूर है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को कैसी लगी मेरे खजूर की शरबत की रेसिपी? पसंद आई हो तो अपने फैमिली फ्रेंड में ज़्यादा से ज़्यादा की शेयर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर आए पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को like, subscribe, bell icon all पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आपसे मेरी कोई भी वीडियो मिस ना होने पाए। तो फ्रेंड्स, आप इस अफ्तारी पे ज़रूर KhajoorkaSharbat ट्राई कीजिए और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। ये एनर्जी से भरपूर है। ये आपको पूरे दिन के रोज़े रोज़े की कमज़ोरी को दूर करेगा और आपके शरीर में फुल एनर्जी लाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं अपने वीडियो का एंड यहीं पर करती हूँ। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ फ्रेंड्स, टेक केयर।